नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus Study With Abhi में। Champions Gk series आज हम लोग क्लास नंबर नाइन्थ देख रहे होंगे और जिसमें हमारा नाइन्थ टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा आज, ठीक है। अगर आपने अभी तक आठ के आठ लेक्चर नहीं देखे हैं तो ज़रूर से देखें, आपको लिंक Champions Gk series के नाम से भी मिलेगा और साथ के साथ आपको प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपको ये ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, स्मॉल लेटर में focus Study With Abhi सर्च करनी है और सारी अपडेट जो भी क्लास की हो, जो भी कंटेंट वगैरह सब कुछ आपको यहीं पर दी जाती है, ठीक है। तो आपको इस ग्रुप को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है, आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो चलिए देखिए, जैसे कि आज हम लोग का आर्ट एंड कल्चर का लास्ट टॉपिक था जिसमें हमने कवर करनी थी भाषा, यानी कि जितने भी इंपॉर्टेंट भाषाएँ हैं, यानी कि ऑफिशियल लैंग्वेज है, आधिकारिक भाषाएँ हैं स्टेट वाइज, उसको तो करेंगे। लेकिन दो टॉपिक मैंने देखा कि अभी लेटेस्ट टीसीएस ने काफ़ी सवाल पूछे हैं वहाँ से, जैसे कि आपकी चित्रकला जो आपकी एक टॉपिक बचती है आर्ट एंड कल्चर में ही हम इसे देखते हैं पेंटिंग, ठीक है। और साथ के साथ हम इसमें ही आपको नववर्ष का भी डिस्कशन कर देंगे। कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे कि सदर्न रीजन में और ईस्टर्न रीजन में, ठीक है। ईस्टर्न साइड स्टेट में जो है, जो वहाँ पे नए त्यौहार जो मनाए जाते हैं, मतलब न्यू ईयर जो मनाया जाता है उसको क्या बोला जाता है, यहाँ से आपके सवाल पूछा गया, ठीक। और उसके बाद दूसरा जो टॉपिक बचता है आपका, जितना भी इंपॉर्टेंट एक्ट है, यानी कि जितने इंपॉर्टेंट कानून, जैसे कि डॉरी एक्ट हो गया, इनकम टैक्स एक्ट हो गया, आधार एक्ट हो गया, ठीक है ना। तो ये सब कुछ भी मैं दो टॉपिक करवाऊंगा दो वीडियो में, तो आपका फिर फाइनली आर्ट एंड कल्चर का पूरा का पूरा टेंशन फिनिश आउट हो जाएगा। जितने भी सवाल 2020 में पूछे गए हैं, 21 में पूछे गए हैं, 22 में पूछे गए, वो सब कुछ, और उसके अलावा उस टॉपिक से जितने सवाल बन सकते हैं वो सब कुछ मैंने करवा दिए, ठीक है। तो भाई आपका इतना सपोर्ट होना चाहिए कि अगर इस सीरीज को आप, मतलब आपको मुझ कुछ भी इसमें से फ़ायदा हो रहा है तो आप इस सीरीज को ज़रूर दोस्तों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, ज़रूर कमेंट करें, आप अपना कुछ सुझाव है तो सुझाव को भी रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस static gk के बाद हम सॉरी आर्ट एंड कल्चर के बाद हो सकता है तो मैं पॉलिटिक्स सेक्शन के जो इम्पोर्टेंट जो आपके टॉपिक है, फिर हिस्ट्री है और उसके बाद ज्योग्राफी लूँगा या फिर इन्वायरमेंट भी ले, ले सकता हूँ। तो आप सभी को मैंने पहले ही कहा था कि हर सेक्शन को कवर किया जाएगा जो पैटर्न अभी चल रहा है टीसीएस के द्वारा, ठीक है। और जो पूछे गए हैं और उसके जितने भी एक्सपेक्टेड बन सकते हैं, कम टाइम में सारी चीज़ें आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है। आप इनमें से कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर आप इस सीरीज को फॉलो करेंगे। चलिए सबसे पहले देखते हैं भाषा। सबसे पहली इंपॉर्टेंट सवाल आपकी कि कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं, तो आपको याद रखना छः <clears throat> जो है आपकी शास्त्रीय भाषाएं। प्रेजेंटली अगर बात किया जाए तो प्रेजेंटली सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज है। अब छः विश्वविद्यालय हैं, यानी ठीक है सिक्स सिक्स यूनिवर्सिटी है। तो आपको ये यूनिवर्सिटी आपसे पूछा जाता है नाम दे करके, कई कई मतलब कि इतने क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं, तो वो छः के छः यूनिवर्सिटी आपको याद होनी चाहिए कहाँ है। तो पहला ये आपके लैंग्वेज से ही संबंधित विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी है। तो पहला आपका जो विश्वविद्यालय है छः भाषा विश्वविद्यालय, इस तरह से भी आप बोल सकते हैं, सिक्स लैंग्वेज यूनिवर्सिटी। तो पहली यूनिवर्सिटी की अगर बात कर ली जाए तो लाल बहादुर शास्त्री संस्कृत राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ कहाँ है, तो न्यू दिल्ली में है। तो देखिए दिल्ली में आपको दो याद रखना है, एक तो लाल बहादुर शास्त्री संस्कृत रा, राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ और नेक्स्ट आपको याद रखना है राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान। ये कहाँ स्थित है, तो दिल्ली में स्थित है, ठीक है।
तीसरा, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ है? तो वर्धा में है। और next English foreign language university कहाँ है? तो हैदराबाद में है। और नेक्स्ट राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ की अगर बात कर ली जाए ये कहाँ है? तो तिरुपति में है। और नेक्स्ट आपको अंतिम जो होगा मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी कहाँ है? तो हैदराबाद में। तो छः लैंग्वेज यूनिवर्सिटी में आपको याद रखना है, दिल्ली में दो है और हैदराबाद में दो है। कौन कौन? तो पहला आपका दिल्ली की अगर बात की जाए तो लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ और राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान, ये कहाँ है? तो दिल्ली में स्थित है। उसके बाद हैदराबाद की अगर बात कर लिया जाए तो हैदराबाद में इंग्लिश फॉरेन लैंग्वेज यूनिवर्सिटी है और नेक्स्ट आपका मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी है, ठीक है। उसके बाद महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ है? तो वर्धा में है। और तिरुपति में आपको एक याद रखना है राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ। ये छः आपको डायरेक्ट पूछा जा रहा है एग्जाम में कि कौन से विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, कितनी क्लासिकल लैंग्वेज है आपकी, तो अभी प्रेजेंटली इंडिया में तो छः है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपको एक इंपॉर्टेंट है कि केंद्रीय भाषा संस्थान, ठीक है, जो आपका लैंग्वेज इंस्टीट्यूशन है, सेंट्रल लैंग्वेज इंस्टीट्यूशन की जो इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1969 में हुई थी और ये कहाँ की गई थी? तो मैसूर में की गई थी, ठीक है। आपको याद रखना मैसूर में की गई थी। इंग्लिश वाले भाई, सेंट्रल लैंग्वेज इंस्टीट्यूशन की इस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? तो 1969 में, कहाँ? तो मैसूर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई सवाल यहाँ से भी पूछे गए हैं। नेक्स्ट, भारत की पहली शास्त्रीय भाषा, देखिए टोटल कितनी शास्त्रीय भाषा है? छः। छः में से फर्स्ट कौन सी शास्त्रीय भाषा है यानी कि क्लासिकल लैंग्वेज है? फर्स्ट क्लासिकल लैंग्वेज कौन सी होगी? तो तमिल होगी, जिसे 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया, ठीक है, जिसे 2004 में क्लासिकल लैंग्वेज का उसको क्या किया गया था? दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट आपको है संस्कृत और कन्नड़, उनको 2008 में ही, और साथ के साथ आपको तेलुगु को भी 2008 में ही दिया गया है। संस्कृत को जो होगा 2005 होगा, ठीक है ना, तो आप इसे सही कर लेंगे। 2005 में इसे क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था। तो फर्स्ट क्लासिकल लैंग्वेज, सबसे पहले कितना क्लासिकल लैंग्वेज है? तो छः है। पहली क्लासिकल लैंग्वेज कौन सी है? तो आपकी तमिल है, जिसे 2004 में क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट 2005 में, ये 2005 होगा, 2005 में संस्कृत को जो है क्लासिकल लैंग्वेज की दर्जा दी गई थी। नेक्स्ट कन्नड़ और तेलुगु आपको याद रखना है, दोनों 2008 में ही इनको <clears throat> क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया गया था। और नेक्स्ट आपका बचता है मलयालम और उड़िया, आपको 2014 में इनको क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया था। तो टोटल छः में आपने देख लिया। पहला जो हो गया आपका तमिल, ठीक है, पहला क्या हो गया आपका तमिल, ठीक है, पहला आपका हो गया तमिल जिसे 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। दूसरा हो गया संस्कृत जिसे 2005 में दर्जा दिया गया। तीसरा और चौथा आपने देखा 2008 में किनको दिया गया था? कन्नड़ और तेलुगु को। तो पहला फर्स्ट हो गया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ और सिक्स्थ, यानी कि मलयालम और उड़िया को 2014 में क्या किया गया था? इनको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था, ठीक है, इतनी चीज़ें क्लियर। नेक्स्ट 14 सितंबर को याद रखना आपको 1949, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी व अंग्रेजी को ऑफिशियल लैंग्वेज की दर्जा दी गई थी, ठीक है।
तो जब 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को पूछा जाए तो उस समय जो हिंदी और इंग्लिश दोनों को official language as a official language की दर्जा दी गई थी। लेकिन जब राजभाषा एक्ट आया था, यानी ये भी आपको याद रखना है कि राजभाषा एक्ट कब आया था। इसी तरह के सवाल मैंने आपको एक करवाऊंगा एक वीडियो कि सारे के सारे एक्ट, जैसे कि राजभाषा एक्ट हो गया, आधार एक्ट हो गया, इनकम टैक्स एक्ट हो गया, सीआरपीसी एक्ट हो गया, उसके बाद डॉरी एक्ट हो गया, ये कब आए हुए थे, उसी ये डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हो गया, सिटीजनशिप एक्ट हो गया, तो वो मैं करवाऊंगा। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है, मतलब बताया गया है कि राजभाषा जो एक्ट आया था 1963 में, इसमें क्या हुआ था कि इस एक्ट के तहत क्या हुआ था, अंग्रेजी को, जिस अंग्रेजी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में ऑफिशियल लैंग्वेज एक्सेप्ट किया था, उससे क्या किया गया, इंग्लिश को आधिकारिक भाषा से हटा दिया गया था, ठीक है। कब, कौन सी एक्ट के तहत, तो राजभाषा एक्ट 1963 के एक्ट के तहत, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। तो सबसे पहले तो ये याद रखना है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था, इंग्लिश और अंग्रेजी को क्या, हिंदी और अंग्रेजी को क्या किया गया था, ऑफिशियल लैंग्वेज की दर्जा दी गई थी। लेकिन जब राजभाषा एक्ट आया था, ठीक है, राजभाषा एक्ट आया था, स्टेट लैंग्वेज एक्ट जब आई थी आपकी 1963 में, तो उसमें क्या हुआ था, अंग्रेजी को ऑफिशियल लैंग्वेज से हटा दिया गया था। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछा जाए तो 14 जनवरी और राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछा जाए नेशनल हिंदी डे तो 14 सितंबर, ठीक है। आठवीं अनुसूची में आपको याद रखना है कि आठवीं अनुसूची में टोटल कितनी भाषाएं शामिल है, तो 22 भाषाएं शामिल है। विश्व में जो बंगाली है वो सातवें स्थान पर है। तो आपको ये आपसे पूछा गया था, इसलिए मैंने इस पॉइंट को इंक्लूड कर दिया है कि बंगाली का कौन सा स्थान है बोलने वालों की कुल संख्या की, मतलब कि पूरे वर्ल्ड में सबसे अधिक जो बोलने वाले अगर लैंग्वेज है तो वो आपका आता है इंग्लिश, ठीक है। सेकंड नंबर में मैंडरिन, तीसरे नंबर में हिंदी, चौथे में स्पेनिश, फिर पाँचवें में फ्रेंच, छठे में अरबिक और सातवें में बंगाली आती है और आठवां आपका है रशियन। तो बंगाली का आपसे पूछा गया है, ठीक है, और हिंदी का भी पूछा गया है, तो हिंदी आप थर्ड नंबर बोलेंगे, बंगाली आप सेवेंथ नंबर में बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपसे अगर पूछ लिया जाए कि संघ की राजभाषा हिंदी जो है कौन सी आर्टिकल में आपको मतलब कि यहाँ पे बताई गई, तो संघ की राजभाषा हिंदी जो मतलब संघ की जो है राजभाषा होगी, मतलब जो यूनियन की जो स्टेट लैंग्वेज है वो क्या होगी, हिंदी होगी, वो आर्टिकल 343, ठीक है, आर्टिकल 343 सब क्लॉज 1 भी आप कह सकते हैं, ठीक है। इस तरह से भी आपको ऑप्शन मिलेगा तो इसको आप टिक करेंगे, ठीक है। तो आर्टिकल 343 में क्या है, वर्णित है, यानी कि वहाँ पर लिखी हुई बात है कि जो यूनियन की जो स्टेट लैंग्वेज होगी वो क्या होगी, हिंदी होगी, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट याद रखना, जो द्रविड़ लैंग्वेज होती है, ठीक है, द्रविड़ लैंग्वेज में आपका कौन कौन सा लैंग्वेज आता है ये आपको याद रखना, जैसे कि तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, तुलु, गोंडी और कुड़ुक, ठीक है। तो ये आपसे कैसे पूछा गया था कि इसमें से पूछा गया था कि इनमें से कौन सी द्रविड़ भा-, द्रविड़ भाषाएं नहीं है। तमिल भी दिया था, तेलुगु दिया था, मलयालम दे दिया और एक अलग कोई लैंग्वेज दे देगा, ठीक है। कन्नड़, तुलु, गोंडी और कुड़ुक, ये याद रखना, ये सभी द्रविड़ भाषाएं हैं।
नेक्स्ट, श्रीलंका की जो राजकीय भाषा है वो क्या है? तो तमिल है, ये भी आपको याद रखना है। ये भी पूछा हुआ सवाल आपका कि श्रीलंका की जो राजकीय भाषा, जो आपकी नेबरिंग कंट्री है, वो भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो श्रीलंका की जो राजकीय भाषा वो क्या है? तमिल है। और सिंहली और तमिल जो है भाषा को श्रीलंका में क्या गया है? दर्जा दिया गया, ठीक है। सिंहली और तमिल भाषा को श्रीलंका में दर्जा दिया गया। अब कुछ जनगणना के हिसाब से हम चीज़ देख लेते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार 43.63% जो है हिंदी बोलने वाले हैं, 8.3% सेकेंड नंबर में बंगाली है, थर्ड नंबर में 7.09% मराठी है, फोर्थ नंबर में 6.70% में तेलुगु है और अंतिम यानी कि पाँचवें नंबर में जो होगा 5.70% के साथ में तमिल। मतलब इतने परसेंट लोग जो होते हैं हिंदी, बंगाली, मराठी, तेलुगु और तमिल बोलने वाले हैं, ये अकॉर्डिंग टू 2011 के जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट, संविधान के प्रारंभ में अगर बात किया जाए तो कुल कितनी भाषाएं थी? 14 भाषाएं थी, लेकिन अभी वर्तमान में जो आठवीं अनुसूची उसमें कितनी भाषाएं हैं? तो 22 भाषाएं हैं। अब यहाँ मैंने जैसे बोला था कि आर्टिकल 343 सब क्लॉज 1 में हिंदी को क्या कहा गया कि संघ की राजभाषा का दर्जा दिया गया, ठीक है। तो आर्टिकल 343 सब क्लॉज 1 में चर्चा किया गया, डिस्कशन किया गया कि हिंदी जो है आपकी जो यूनियन की जो है स्टेट लैंग्वेज होगी, ठीक है, यानी कि संघ की राजभाषा होगी क्या? हिंदी। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, बस अब यहाँ से मैंने पूरी चीज़ें करवा दी है। और साथ के साथ ये जो लैंग्वेज के कुछ इंपॉर्टेंट मैंने स्टेट वाइज मैंने जब आपको मैंने फेस्टिवल करवाया था वहाँ पर भी करवा दिया, ठीक है। तो वो तो आपको वहीं पे मैंने करवा भी दिया, तो आपको याद याद हो गया होगा, इसलिए उसको मैंने यहाँ इंक्लूड नहीं किया ताकि वीडियो भी लंबा नहीं हो सके और आपको भी इतना कुछ नहीं लगे कि आपको इतना कुछ याद करना, ठीक है, क्योंकि वहाँ मैंने करवा दिया था। बाकी यहाँ से आपके और जो जो पूछा जा सकता है तमिल से, तो सबसे पहले मैंने बताया क्या कि 2004 में इनको शास्त्रीय भाषा में शामिल किया गया, ठीक है। उसके बाद श्रीलंका की ये क्या है? राजकीय भाषा है, ठीक है। मालदीव और मलेशिया में भी तमिल बोली जाती है। आपसे पूछा जाएगा इस तरह से ऑप्शन दे करके इनमें से कहाँ आपको जो है तमिल बोली जाती है, तो मालदीव याद रखना, मलेशिया याद रखना और श्रीलंका याद रखना, ठीक। तमिल भाषा की लिपि क्या है? तो अबू गिद्दा है, ये भी पूछा गया सवाल है। क्या है इसकी लिपि क्या है? तो अबू गिद्दा। जैसे कि हिंदी की क्या है? देवनागरी है, उसी प्रकार तमिल भाषा की क्या है लिपि? अबू गिद्दा। दुनिया की सबसे पुरानी भाषा कौन सी है? तो तमिल है, ठीक। नेक्स्ट, आठवीं अनुसूची की 22 भाषाओं में से सबसे ज़्यादा कौन सी भाषा बोली जाती है? जो 22 भाषाएं शामिल हैं आठवीं अनुसूची, उसमें से जो भीली है वो सबसे ज़्यादा बोली जाती है और सबसे कम कौन सी बोली जाती है? तो संस्कृत बोली जाती है। सिंगापुर की राष्ट्रीय भाषा क्या है? मलय है और तमिल है। सिंगापुर की अगर पूछ लिया जाए तो उसकी जो राष्ट्रभाषा क्या है? मलय और तमिल है। और आपको एक पुरस्कार दिया जाता है बाल संस्कृत अकादमी पुरस्कार, ये भी पूछा जाता है ये कितने भाषाओं में दी जाती है, तो याद रखना 24 में 24 भाषाओं में दी जाती है, जिसमें से 22 भाषा तो वो है जो आपके आठवीं अनुसूची में शामिल है और दो भाषा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा याद रखना है राजस्थानी और अंग्रेजी में। और एग्जाम में भी आपसे यही पूछा जाता है कि राजस्थानी और अंग्रेजी में किसे बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, ठीक है। तो ये आपसे कई बार पूछा गया है कि बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार कितने भाषाओं में दिए जाते हैं, तो चौबीस, चौबीस में दो कौन एक्स्ट्रा है, राजस्थानी और अंग्रेजी, जो आपके आठवीं अनुसूची में ये क्या है, शामिल नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट उड़िया से आपका एक सवाल बनता है कि आर्य की जो मूल, आर्य मूल की जो भाषा वो क्या है, तो उड़िया है, ठीक है। तो उड़िया किस मूल की भाषा है, तो आर्य मूल की भाषा है, ठीक। तो ये पूरा का पूरा आपको इतना जानना था लैंग्वेज से संबंधित जितने सवाल। मैं फिर से कह रहा हूँ, इसके अलावा जो भी लैंग्वेज स्टेट वाइज थे मैंने वो आपके फेस्टिवल वाले सेक्शन में करवा दिया, ठीक है, फेस्टिवल वाली वीडियो में, तो आप वहाँ से भी कर लेंगे उसको। और बाकी जो बचा हुआ था मैंने यहाँ पर पूरी चीज़ें मैंने करवा दी, ठीक है। और ये आपको छः यूनिवर्सिटी आपको याद होनी चाहिए, दिल्ली में दो है, हैदराबाद में दो है, और बाकी आपका एक वर्धा में है और एक आपका तिरुपति में है, राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदू विश्वविद्यालय, ठीक है। और आपकी टोटल कितनी भाषाएं हैं, छः शास्त्रीय भाषाएं हैं। छः में सबसे पहली कौन है, तो तमिल है, जिसे दो हज़ार चार में क्या किया गया है, संस्कृत शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। और आप इसे ठीक कर लेंगे दो हज़ार पाँच में संस्कृत को, मैं फिर से कर रहा हूँ, दो हज़ार पाँच में संस्कृत को क्या किया गया है, क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया है। दो हज़ार आठ में दो लैंग्वेज है, कन्नड़ और तेलुगु, और दो हज़ार चौदह में दो है आपका मलयालम और उड़िया। उड़िया कौन सी मूल की भाषा है, तो आर्य मूल की भाषा है, ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश क्या था आपके ऑफिशियल लैंग्वेज, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को कहा गया था कि इंडिया की जो ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है वो हिंदी और अंग्रेजी है। लेकिन जब स्टेट लैंग्वेज एक्ट आई नाइनटीन सिक्सटी थ्री में तो क्या हुआ था, इसमें से अंग्रेजी को हटा दिया। कब आया था, नाइनटीन सिक्सटी थ्री में आया था, ठीक है। आई होप चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे चित्रकला यानी कि पेंटिंग से, और न्यू ईयर के जितने भी पॉइंट बनेंगे वो कर लूँगा, ठीक है। और उसके बाद जितने इंपॉर्टेंट एक्ट है, ठीक। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेंगे, दोस्तों तक शेयर करेंगे। मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।